मैं Raj Bahadur Yadav join Indian army के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, एक बार जोर से शेयर कर दो, सारे लोग जोर से शेयर कर दो। जैसा कि आपको थंबनेल में दिखा होगा वर्णमाला टॉपिक, क्या दिखा होगा? वर्णमाला टॉपिक दिखा है। आज हम वर्णमाला टॉपिक का अभ्यास कराएँगे आप लोगों को और कल से शेड्यूल जो है आपको मिल जाएगा। तो चलिए आज के सेशन का पहला क्वेश्चन प्रारंभ करते हैं। आज के सेशन का पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है, जरा ध्यान से देखेंगे और आंसर बताना प्रारंभ करेंगे हमारे सारे बच्चे। इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखेंगे। ओ का उच्चारण स्थान है, आपको बताना है ओ का उच्चारण स्थान क्या है। तेजी से हमारे बच्चे comment करके बताएँगे ओ का उच्चारण स्थान क्या है, ओ का उच्चारण स्थान क्या है। Himanshu ji hello, hi Himanshu, Shivam Rajendra Shilkiya hi, सारे बच्चों को हाय हेलो गुड इवनिंग है भैया। यहाँ देखो ओ का उच्चारण स्थान आपको बताना है, तेजी के साथ comment करके बताएँगे हमारे सारे बच्चे। पहले क्वेश्चन का आंसर देना प्रारंभ करें हमारे बच्चे। अभी तक हमारे साथ बत्तीस बच्चे हैं, लेकिन अभी तक किसी बच्चे का कोई आंसर नहीं है भाई। क्यों बच्चों, क्या बात है भाई? शाह जी का आंसर आया है बी, हिमांशु का आंसर आया है सी, सवाई सिंह राठौर नमस्ते सर जी, नमस्ते भैया, सभी को नमस्ते है। पहले क्वेश्चन का आंसर एक बच्चा हमारा कह रहा है बी और एक बच्चा हमारा कह रहा है सी। भैया ऐसे काम नहीं चलेगा, आपको पढ़ना पड़ेगा मेरे दोस्त, पढ़ना पड़ेगा। पढ़ेंगे तभी इन क्वेश्चनों का आंसर कर पाएँगे। यहाँ देखो पहले ओ किन दो वर्णों से मिलके बना हुआ है, तो आप बताएँगे ओ किससे मिलके बना हुआ है, आ और उ से मिलके किसका निर्माण होता है, तो ओ का निर्माण होता है। तो आ का उच्चारण स्थान क्या होता है, उ का उच्चारण स्थान क्या होता है। अगर इन दोनों का उच्चारण स्थान आपको मिल जाए, आ का उच्चारण स्थान होता है मेरे बच्चों कंठ, क्या होता है कंठ, और उ का उच्चारण स्थान होता है ओष्ठ। अगर इन दोनों को मिला देते हैं तो बन जाएगा कंठोष्ठ। क्या बन जाएगा मेरे बच्चों, कंठोष्ठ बन जाएगा। तो ओ का उच्चारण स्थान आपको क्या ज्ञात हो गया भैया, ए विकल्प आपका राइट आंसर है, कंठोष्ठ होगा। क्या होगा मेरे बच्चों, कंठोष्ठ होगा। ये पहला वाला ही आंसर आपका सही है। दंतोष्ठ से कौन सा वर्ण बोला जाता है, तो मेरे बच्चों आप याद रखिएगा वा बोला जाता है। क्या बोला जाता है, वा बोला जाता है। ओष्ठ से कौन कौन से वर्ण बोले जाते हैं, तो आप बताएँगे उ और उ बोला जाता है। इसके अतिरिक्त प वर्ग, प, फ, ब, भ, म, ये पांच दो सात वर्ण कहाँ से बोले जाते हैं? ओठ से बोले जाते हैं। मूर्धा से कौन सा वर्ण बोला जाता है? तो आप याद रखिएगा री। क्या बोला जाता है? री, र और मूर्धन्य श। इसके अतिरिक्त ट, ठ, ड, ढ, अ, ये इतने वर्ण कहाँ से बोले जाते हैं? तो आप बताएंगे मूर्धा से बोले जाते हैं मेरे बच्चों। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा है, तो यहाँ जो आपका राइट आंसर है वो ए विकल्प है। दूसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, हा कौन सा व्यंजन है? जल्दी से आपको बताना है हा कौन सा व्यंजन है। मेरे प्यारे बच्चों जो हमारे साथ जुड़ गए हैं, हिमांशु, रुद्रा साहू, बलजीत सिको, Indian Army जीडी, इसके लिए आप राकेश जब रहेंगे भैया तो उनसे बेहतर ढंग से बात कर लीजिएगा। आपके थंबनेल में ढेर सारे एग्जामों की बात की गई है, कितने ढेर सारे एग्जाम्स हैं, उन सारे एग्जामों के विषय में बात की जा रही है। दूसरे नंबर का क्वेश्चन और दो नंबर लिख के जब डालेंगे तो हमें पता चलेगा मेरे बच्चों कि आप दो नंबर का आंसर दे रहे हो, तब हमको पता चलेगा कि आप दो नंबर का आंसर दे रहे हो। हाँ कौन सा व्यंजन है? ऊष्म व्यंजन है, स्पर्श व्यंजन है, द्विगुण व्यंजन है या उत्क्षिप्त व्यंजन है? तेजी से comment करके बताएंगे। हमारे बच्चों का आंसर आ रहा है पहला विकल्प, कौन सा व्यंजन? ऊष्म व्यंजन। वेरी गुड आंसर। जिन बच्चों ने ऊष्म व्यंजन लगाया है भाई उनका आंसर काबिले तारीफ। कौन कौन से वर्ण? तालव्यशा, मूर्धन्यशा, दंतशा और हा, ये कैसे व्यंजन होते हैं? तो मेरे बच्चों आप बताओगे ऊष्म व्यंजन होते हैं। कौन से व्यंजन होते हैं भाई? ऊष्म व्यंजन होते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर तीन, जीभ के उठने के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं? जीभ के उठने के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं? तेजी से आंसर करके हमारे बच्चे बताएंगे। क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन पे चल रहा है। दो भेद होते हैं, तीन भेद होते हैं, चार भेद होते हैं या पांच भेद होते हैं? तेजी से comment करके हमारे सारे बच्चे बताएंगे। जीभ के उठने के आधार पे स्वर के कितने भेद होते हैं? मेरा नाम नेम क्या है? मेरा नेम राज बहादुर यादव है मेरे बच्चों, राज बहादुर यादव। मैं शुरुआत में ही आपसे बोला भैया, मैं Raj Bahadur Yadav Indian join Indian Army के इस YouTube चैनल पे पहली बार हिंदी की क्लास लेके आया हूं और मजेदार क्लास होगी। पूरी पूरा कोई यूपीएसआई देना होगा, यूपी सिपाही देना होगा, यूपी सिपाही, इस तरह के जितने भी एग्जाम होते हैं भैया, एसएससी देना होगा, एसएससी जीडी देना होगा, हर एग्जाम में सर चार होते हैं। Ram army YT, boss gaming, सवाई सिंह राठौर दो होते हैं, पप्पू गुप्ता तीन होते हैं, पप्पू गुप्ता दो आंसर कर रहे हैं। अनु अनुपाठक, जय हिंद सर, जय हिंद मेरे बच्चे। यहाँ जीभ के उठने की आधार की बात की जा रही भैया, जीभ के उठने के आधार पे स्वर के तीन भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं मेरे बच्चों? तीन भेद होते हैं। ये तीन भेद कौन कौन से होते हैं तो याद रखिएगा, एक को कहते हैं अग्रस्वर। कौन सा स्वर कहते हैं? अग्रस्वर कहते हैं। दूसरा आपका मध्य स्वर होता है और तीसरा आपका क्या होता है भाई? पश्च स्वर होता है। अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर, ये तीन भेद होते हैं। किसके आधार पे? जीभ के उठने के आधार पे मेरे बच्चों। जीभ के उठने के आधार पे कितने भेद होते हैं तो आप बताएँगे तीन भेद होते हैं। कौन कौन से? अग्रस्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। तो यहाँ ख वाला विकल्प आपका राइट आंसर है, बी विकल्प आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा है, एक बार जोर से शेयर करो मेरे बच्चों, ऐसे मजा नहीं आएगा, जब तक शेयर नहीं करोगे मजा नहीं आएगा। अगला क्वेश्चन आ गया आपके स्क्रीन पर। जिन वर्णों का उच्चारण करने में कम समय लगता है उसे क्या कहते हैं? जिन वर्णों का उच्चारण करने में कम समय लगता है उसे क्या कहते हैं? तेजी से comment करके हमारे सारे बच्चे बताएँगे। जिन वर्णों का उच्चारण करने में कम समय लगता है उसे ह्रस्व स्वर कहते हैं, उसे दीर्घ स्वर कहते हैं, उसे प्लुत स्वर कहते हैं, या इनमें से सभी कहते हैं। जल्दी से तेजी से आंसर करेंगे हमारे बच्चे। जिन वर्णों का उच्चारण करते समय, यहाँ ध्यान से देखो, कम समय लगता है। किसकी बात कर रहा है बेटा? कम समय लगता है, उसे हम क्या कहते हैं? ह्रस्व स्वर कहते हैं। कौन सा स्वर कहते हैं मेरे बच्चों? तो याद रखिएगा ह्रस्व स्वर कहते हैं। इस ह्रस्व स्वर को अन्य किस नामों से जाना जाता है? तो याद रखिएगा भाई, इसे लघु स्वर कहते हैं। कौन सा स्वर कहते हैं? लघु स्वर कहते हैं। और किस नाम से जाना जाता है तो आप इसे बताएँगे मूल स्वर कहते हैं। और किस नाम से जाना जाता है तो आप बताएँगे एक मात्रिक स्वर कहते हैं। कौन सा स्वर कहते हैं भाई? एक मात्रिक स्वर कहते हैं। और किस नाम से जाना जाता है तो आप बताएँगे इसे नैसर्गिक स्वर कहते हैं। कौन सा स्वर कहते हैं भाई? नैसर्गिक स्वर कहते हैं। इसे और किस नाम से जाना जाता है तो आप बताएँगे इसे अक्षर स्वर भी कहते हैं। और किस नाम से जाना जाता है? एक दो तीन चार पाँच छः, छह नाम हो गए हैं बेटा आपके बोर्ड पे। कितने नाम? छह नाम हो गए हैं। लघु स्वर, मूल स्वर, एक मात्रिक स्वर, नैसर्गिक स्वर, अक्षर स्वर, और इसे और किस नाम से जाना जाता है तो आप याद रखिएगा इसके अखंडित स्वर भी कहते हैं। कौन सा स्वर कहते हैं भाई? अखंडित स्वर भी कहते हैं मेरे बच्चों। तो यहाँ जिन वर्णों का उच्चारण करने में कम समय लगता है उसे क्या कहा जाता है? ह्रस्व स्वर। इसमें एक मात्रा का समय लगता है।
दीर्घ स्वर में कितनी मात्रा का समय लगता है? दो मात्रा का समय लगता है। प्लुत स्वर के उच्चारण में कितना समय लगता है? तीन मात्रा का समय लगता है। याद रखिएगा ये किसके आधार पे स्वर हैं? तो आप बताएंगे मात्रा के आधार पर स्वर हैं। किसके आधार पे स्वर हैं मेरे बच्चों? तो मात्रा के आधार पर स्वर हैं। मात्रा के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं? तो आप बताएंगे मात्रा के आधार पर स्वर के तीन भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आया, क्वेश्चन नंबर पांच। यहां ध्यान से देखो भैया, पांच नंबर का क्वेश्चन है और शेयर नहीं करोगे मजा नहीं आएगा भाई। ये संख्या सौ पहुंचेगी तभी क्लास बेहतर होगी, ये जान लो। उच्चारण समय के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं? तेजी से comment करके बताएंगे हमारे बच्चे। उच्चारण समय के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं? पांच भेद होते हैं, दो भेद होते हैं, तीन भेद होते हैं या चार भेद होते हैं। किस नंबर का कौन सा आंसर कर रहे हैं हमारे बच्चे, ये मेरे समझ में नहीं आया। हमारे साथ तैंतीस बच्चे, सैंतीस बच्चे इस समय लाइव हैं और लाइक की बटन मात्र और मात्र सात है। ये गलत बात है भाई, ये गलत बात है, ये याद रखिए। जितना लाइक जितना सब्सक्राइबर बढ़ा सकते हो बढ़ा लो मेरे बच्चों, मजा उतना ही आएगा, ये याद रखिएगा। ये आज पहली क्लास है, जितनी तेजी के साथ जोड़ सकते हो जोड़ लो मेरे बच्चों। उच्चारण समय के आधार पर स्वर के कितने भेद होते हैं? तो आप याद रखिएगा, अभी अभी हमने बताया उच्चारण समय के आधार पर स्वर के तीन भेद होते हैं, जिसमें से कौन कौन से हैं? एक मात्रिक स्वर, कौन सा स्वर मेरे बच्चों? एक मात्रिक स्वर। दूसरा है आपका द्विमात्रिक स्वर और तीसरा है आपका त्रिमात्रिक स्वर। त्रिमात्रिक स्वर में तीन मात्रा का समय लगता है, द्विमात्रिक स्वर में दो मात्रा का समय लगता है, एक मात्रिक स्वर में एक मात्रा का समय लगता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छह आपके स्क्रीन पर। यहां देखो छह नंबर है, ट वर्ग के कितने, ट वर्ग के अंतर्गत कितने वर्ण आते हैं? आपको बताना है ट वर्ग के अंतर्गत कितने वर्ण आते हैं, कितने वर्ण आते हैं भाई। ट वर्ग में कौन कौन सा वर्ण होता है? तो हमारे सारे बच्चों को पता है ट वर्ग में ट आता है, ठ आता है, ड आता है, ढ आता है और अ आता है, ये पांच वर्ण आते हैं। तो यहाँ जो आपका पहला विकल्प है का वाला आंसर, यही राइट आंसर है। कौन सा विकल्प आपका राइट आंसर है भाई? का विकल्प आपका राइट आंसर है। सर जी पवन अहीर, पवन अहीर जी मेरा एक सवाल है, आपका कौन सा सवाल है? वो सारे सवालों का आंसर मिलेगा बेटा। एक दिन रुक जाओ, एक दिन अभी सवाल तुरंत ना करना शुरू करो, जो आंसर आपको क्वेश्चन मिल रहे हैं कर लो, उसके बाद जितने सवाल होंगे हर सवाल का आंसर मिलेगा मेरे बच्चों। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छह, ए आई का उच्चारण स्थान। क्वेश्चन नंबर सात है मेरे बच्चों, ए आई का उच्चारण स्थान है। आपको तेजी से बताना है ए आई का उच्चारण स्थान है। तेजी से हमारे सारे बच्चे बताएंगे ए आई का उच्चारण स्थान क्या है।
ए ऐ का उच्चारण स्थान क्या है? यहाँ कंठ तालव्य है, तालव्य है, कंठ है या इनमें से कोई नहीं? तेजी से आंसर करके हमारे सारे बच्चे बताएंगे। ए ऐ का उच्चारण स्थान क्या है? मेरा एक सवाल है मिस्टर पवन यादव, आपके हर सवाल का आंसर मिलेगा पवन जी, लेकिन पहले आप हमारे कुछ क्वेश्चनों का आंसर दे लीजिए, उसके बाद उसका भी आंसर समाधान हो जाएगा। जल्दी से बताएं भाई, ए ऐ का उच्चारण स्थान। ए बेटा संयुक्त वर्ण है दोनों, कैसे वर्ण है? संयुक्त वर्ण है। ए का निर्माण किन दो वर्णों से मिलकर हुआ है? तो आप बताएंगे आ और ई से मिलकर ऐ का निर्माण हुआ है। आ का उच्चारण स्थान क्या होता है मेरे बच्चों? कंठ होता है। और ई का उच्चारण स्थान क्या होता है? तालु या तालव्य होता है। अगर इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो क्या मिल जाएगा आपको? कंठ तालव्य मिल जाएगा। तो यहाँ का वाला विकल्प आपका राइट आंसर है, ए विकल्प आपका राइट आंसर है। जय हिंद sir Manish Kumar ji, A answer होगा सर। पप्पू गुप्ता, दीपा पाल नमस्ते, नमस्ते भाई, सारे बच्चों को नमस्ते है, सत श्री अकाल है, राधे राधे है। तो सात नंबर का क्वेश्चन कंठ तालव्य आंसर। क्वेश्चन नंबर आठ आपके स्क्रीन पे आ रहा है मेरे बच्चों। क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर बताएंगे, निम्न में से अयोगवाह हैं। तेजी के साथ आंसर बताएंगे, कौन सा अयोगवाह है? निम्न में से अयोगवाह है, कौन सा वर्ण आपका अयोगवाह है? जल्दी से comment करके बताएंगे हमारे सारे बच्चे, कौन सा वर्ण इसमें अयोगवाह है? अभी तक हमारे किसी बच्चे का कोई आंसर नहीं है भाई। आज के सेशन का ये आठवां क्वेश्चन है, इसके बाद दो क्वेश्चन आपके और आएंगे। जल्दी से बताएं भाई, अंग आहा, का और ख, जिन बच्चों ने गा विकल्प आंसर दिया है या सी विकल्प लगाया है उनका आंसर काबिले तारीफ है। अंग और आहा ये दोनों क्या होते हैं? आयोग वाह होते हैं। आयोग का अर्थ होता है आ धन योग धन वाह। क्या होता है? आ धन योग धन वाह। वाह से आशय है बेटा वहन करना या ले जाना। क्या होता है? वहन करना या ले जाना। आ का अर्थ होता है नहीं, जिसका किसी के साथ योग नहीं हो, ना तो इनका योग होता है स्वरों के साथ, ना ही अस्थायी रूप से व्यंजनों के साथ, इसीलिए इन्हें अयोगवाह कहा जाता है। तो सी विकल्प आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, हरस्वर है। आपको जल्दी से बताना है इसमें कौन सा हरस्वर है। <coughs> मेरा सही है, अच्छी बात है भाई। अनु अनुपाठक जल्दी से तेजी से आंसर करेंगे। निम्न में हरस्वर है, कौन सा हरस्वर है मेरे बच्चों तेजी से बताइएगा। ई हरस्वर है, ई हरस्वर है, उ है या आई है? तेजी के साथ comment करके बताएंगे हमारे बच्चे। इस बार देखना है सारे सर मेरा first comment in the question. चलिए तीन नंबर, चलिए भाई अनु अनुपाठक जी नौ नंबर का आंसर बताएं भाई। नौ नंबर का आंसर तेजी के साथ बताएंगे हमारे बच्चे।
नौ नंबर का आंसर तेजी के साथ हमारे बच्चे बताएंगे भाई। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर तेजी से बताएंगे। हमारे बच्चों का आंसर आ रहा है पहला विकल्प का विकल्प ई, वेरी गुड आंसर भाई। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, कौन से वर्ण वर्ष वर्ण कहलाते हैं? वर्ष वर्ण कौन से वर्ण कहलाते हैं? तेजी से comment करके बताएंगे वर्ष वर्ण किसे कहते हैं। देखना है, तीन सही है सर। देखना है किन बच्चों का आंसर इस बार। चेतन भूटे, अनु अनुपाठक, पप्पू गुप्ता, सुविन यादव, ये जितने बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं, Deepa Pal, Manish Kumar, boss gaming, Bablu Singh, ये सचिन कुमार, तो तेजी से आंसर करेंगे हमारे सारे बच्चे भाई। वर्ष वर्ण कहलाते हैं, ना और ला कहलाते हैं, या वा कहलाते हैं, पा कहलाता है या फा कहलाता है। वर्ष वर्ण कहते किसे हैं मेरे बच्चों? वर्ष वर्ण कहते किसे हैं? वर्ष का अर्थ होता है मसूढ़ा। क्या होता है मेरे बच्चों? मसूढ़ा होता है, मसूढ़ा, जिसे हम कहते हैं दंतमूल। क्या कहते हैं? दंतमूल। जिन वर्णों का उच्चारण करते समय हमारी जिह्वा ऊपरी दंतमूल का स्पर्श करती है उसे हम वर्ष व्यंजन कहते हैं। इसके अंतर्गत आपके पांच वर्ण आते हैं, याद रखिएगा। सरल जन, एक ट्रिक बता दे रहा हूं जिससे कभी आपको भूलेगा नहीं। सरल जन, यहाँ कौन सा वर्ण है? सा है, र है, ला है, जा है और ना है। ये आपके कितने वर्ण होते हैं भैया? पांच वर्ण होते हैं वर्ष व्यंजन में। तो यहाँ देख लो, या और वा तो है नहीं, पा तो है नहीं, फा तो है नहीं, तो ना और ला यहाँ मिल गया। यही आपका ए विकल्प राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके सेशन पर। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन देखिएगा, ऊष्म व्यंजनों की संख्या होती है, ऊष्म व्यंजनों की संख्या होती है। श्रद्धा बाडोले, गोकुल क्रिएशन, गोविंद जी, जल्दी जल्दी तेजी के साथ आंसर करो बेटा, मजा आएगा, मजा आएगा। धीरे धीरे सारी क्लासेज आपको मिलनी शुरू हो जाएंगी, धीरे धीरे आपको सारी क्लासेस। सारिका यादव दो। बेटा ऊष्म व्यंजनों की संख्या पूछा जा रहा है, ऊष्म व्यंजन होते कौन कौन से हैं हम पूर्व में ही आपको बता चुके हैं। श, श, श और ह, ये पांच चार वर्ण होते हैं। तो यहाँ ऊष्म व्यंजन की संख्या आपको ए विकल्प का वाला आंसर लगाना था, ए विकल्प आपका राइट आंसर। कौन सा विकल्प भैया? ए विकल्प। ग्यारह नंबर क्वेश्चन का ए विकल्प आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह आपके स्क्रीन पर, ज्ञा का उच्चारण स्थान है। बड़ा अवगुण सा क्वेश्चन है भाई, ज्ञा का उच्चारण स्थान आपको बताना है। देखना इस ज्ञा का उच्चारण स्थान हमारे कितने बच्चे बताते हैं सही। ज्ञा का उच्चारण स्थान है।
ज्ञा का उच्चारण स्थान है। तेजी के साथ आंसर करेंगे हमारे बच्चे। ज्ञा का उच्चारण स्थान है, ज्ञा का क्या उच्चारण स्थान है मेरे बच्चों? तेजी से आंसर करके बताएंगे हमारे सारे बच्चे। ज्ञा दंत से उच्चरित होता है, तालु से उच्चरित होता है, या मूर्धा से उच्चरित होता है, या इनमें से कोई नहीं। अभी तक हमारे किसी बच्चे का कोई आंसर नहीं आया भाई, एक भी बच्चे का आंसर नहीं। एक बच्चा सी कह रहा है, कोई सारे बच्चे सी या तो ए बता रहे हैं। पप्पू गुप्ता कह रहे हैं ख, सुबिन कह रहे हैं स, अनुपाठक कह रहे हैं तीन। बेटा यहाँ देखो ज्ञा किन वर्णों से मिलके बना होता है? जा और इया से मिलके बना होता है। जा का उच्चारण स्थान होता है तालु, क्या होता है? तालु। इया का उच्चारण स्थान भी क्या होता है? तालु होता है। तालु से उच्चरित होते हैं बेटा ये दोनों वर्ण, इसी से मिलके किसका निर्माण हुआ है? ज्ञा का निर्माण हुआ है। तो यहाँ जो आंसर होगा वो ख विकल्प होगा, तालु। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आज के सेशन का तेरहवां नंबर का क्वेश्चन है, स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत कितने वर्ण गिने जाते हैं? स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत कितने वर्ण गिने जाते हैं? तेजी से आंसर करके बताएंगे भाई। इसके बाद आपकी मैथ की क्लास होने वाली है, इसके बाद आपकी मैथ की क्लास होने वाली है, जो कि एक हम लोगों का और चैनल है सक्सेस पावर के नाम से। किस पावर के नाम से? सक्सेस पावर के नाम से। आप उस चैनल पे मैथ की भी क्लास का एंजॉय करिए भाई। चलिए, यहाँ स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत कितने वर्ण आते हैं, तो आप कितने वर्ण बताएंगे भाई? पांच वर्ग होते हैं, प्रत्येक वर्ग में पांच वर्ण होते हैं, तो पांच में पांच का गुणा कर दोगे तो पच्चीस मिल जाएगा। स्पर्श व्यंजन की संख्या कितनी होती है? पच्चीस होती है। कहां से कहां तक होते हैं, तो आप बताएंगे क से म तक होते हैं। कहां से कहां तक होते हैं भैया? तो क से म तक होते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सेशन का चौदहवां नंबर का क्वेश्चन है, हर स्वर में एक मात्रिक स्वरों की संख्या कितनी होती है? हर स्वर में एक मात्रिक स्वरों की संख्या कितनी होती है? तेजी से comment करके हमारे बच्चे बताएंगे। हर स्वर में एक मात्रिक स्वर की संख्या कितनी होती है? चार होती है, पांच होती है, तीन होती है या दो होती है? कितनी होती है मेरे बच्चों? तेजी से comment करके बताओ। श्रद्धा बडोले पच्चीस, सर बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, सर जी को लाइक सब्सक्राइब। बेटा हमें सब्सक्राइब करने की कोई जरूरत नहीं, आप सब्सक्राइब किए ही हैं ऑलरेडी, आप लाइक करते रहिए, मजा आता रहेगा आपको सेशन में। हर स्वर में एक मात्रिक स्वर, कितनी मात्रिक? एक मात्रा। किसकी किसकी एक मात्रा होती है बेटा? तो आप बताएंगे ई की होती है, उ की होती है, री की होती है। इन तीन स्वरों की मात्रा एक होती है। आ की अपनी कोई मात्रा नहीं होती, आ की अपनी कोई मात्रा नहीं होती, तो इसको हटा दो तो कितने बचे आपके पास? तीन बचे। तो कौन सा विकल्प आपका राइट आंसर होगा? सी विकल्प या ग विकल्प आपका राइट आंसर होगा। और आज के सेशन का अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इसको जल्दी से ध्यान से देखो और आंसर करके छोड़ो भाई। त्र किन दो वर्णों के योग से मिलके बना है?
त्रा किन दो वर्णों के योग से मिलकर बना है? तेजी से आंसर करके हमारे सारे बच्चे बताएंगे। त्रा, यहां देखो बेटा, पहला विकल्प ता और रा। जब भी पहला व्यंजन अधूरा होता है, दूसरा व्यंजन पूरा होता है, रा में स्वर लगा है और ता में स्वर नहीं लगा है, तो ये विकल्प आपका राइट आंसर है। हम बेटा आपसे मिलेंगे कल की डेट में और वो टाइमिंग हम आपको थंबनेल के माध्यम से बता देंगे। थंबनेल देख लीजिएगा, उसमें आपको टाइमिंग मिल जाएगी। इसके बाद आपको मैथ की क्लास मिलेगी, थोड़ी देर में प्रवीण शर्मा सर आ जाएंगे, वो सक्सेस पावर चैनल पर। किस चैनल पर? सक्सेस पावर चैनल पर। उस पर आप मैथ का एंजॉय करिए सक्सेस पावर पर। बाकी हम आपसे कल मुखातिब होंगे इसी join Indian Army channel पर ही आपको हिंदी की दूसरी क्लास लेके वर्णमाला से ही संबंधित। फिर तक तब के लिए भैया शुभ रात्रि, गुड।